कैसे हो आप सब I hope कि आप लोग अच्छे होंगे स्वस्थ होंगे और मैं भी अच्छी बहुत अच्छी नहीं है तो आज घर पी भिंदी आया है अधा के जी तो भिंदी के भड़ खाना सब को घर में पसंद है मेरे घर में और I think सभी को पसंद अच्छा लगता है वाइँ तो बहुत दीनों बाद भिंदी आया है तो सब लोगों को भर्व काना है तो आज मैं भिंदी के भड़ुअब ऐसे इसका टेल को कट करेंगे इसके इधर से भी कट करेंगे और उसके बाद इसको हम बीच से कट के देखेंगे कि हर दस भिंडी में आपका दो भिंडी कीरा वाला होता है तो उसको अच्छे से चेक कर लेंगे हम अच्छे से काट लिये हैं उसके बाद हम बीच बीच से इसक याव से सबकूर है और एक खुशी की बात है कि इसमें हमारे पूले विंडी में एक भी कीरा नहीं निगला है लेकिन हर दस भींडी में दो में निकलता है इसमें नहीं निकला है चलिए अब आते हम एक टोमेटो हम कड़के रखे थे लेकिन आप लोगों के साथ शेयर करना है तो चलिए इसको हम ग्रेवी के लिए तयार कर रहे हैं तो दो टमाटर हम लिए है और भिंडी आधा के जी है अमारे घर में ज्यादा आदमी है कि अھिए हमारे घर में ज्याद आगी इसलिए हमादा कीजिका बना रहाएं आप कं कम कम हम हीं डना सकते हो में आज और कर आप लोग देख सकते हो मेरा यहां पर टोमाटर का आप मिक्सर में भी बना सकते हो क्या बलताख को पीडे इसको हम छोटे से बाटी में डाल लिये हैं तो यह हमारी टोमेटो प्योडी रेडी है और यहां पर गार्लिक है इसका हम पेस्ट बनाएंगे अभी तो यहां पर मेरा गार्लिक और जिंजर का पेस्ट बन चुका है लौसुन अद्रप का को कि इसके साथ रख देती है इसको साइड डालेंगे सर्णो तेल है इसके बाद हम डालेंगे इसमें मास्क्र से सर्णो पीली वदी है तैसमें हम जो सर्णो डाले थे वो मतलब उड़ गई इसमें डालेंगे थोड़ी सी जीरा, हल्दी, गार्लीक पेस, तोमाटो, तोमाटो, इसमें हम जो तीखा खाते हैं ज्यादा डालेंगे, रेट चिली, थोड़ी सी छोटी चमस्टे, चुत्की, गरम, तोमाटो, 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 तोमाट आधा पच्छा आधा पक्का आईए देखते हैं ग्रेवी बनके रेड़ी है अब नमकेट करेंगे पॉलीसी में एक्स कर लेंगे हमारी जुथी वो बनके रेड़ी है इसको हम अब इतार लेते हैं इसको आफ करते हैं फिर हम कैसे आइं जो मैरे सारे भिंदी कहता हुआ है इसके के साथारे गरं है इसी हिए है थंपाल करें भीर सकते हैं में हम गरेंगे इसमें एक एक करके इसमें हम कि bon हम तेल में बनाएंगे हम क्योंकि तेल हमारे घर तो कॉम खाते हैं सम आप लोग चाहे तो कराही में बना सकते हो तो गाइस तावा गरम हो चुकी है तो इसके हम थोड़ी सी ओयल दाल देंगे सरसो तेल थोड़ी सी डाले है क्योंकि जाधा नहीं दाले हो तो कराही में बना सक करना ना भूले और आप लोग उर्षा स्पियर की हूं ऐसे तुम्हाइं कितने बार बनाई हूं भरवा लेकिन आज थोड़ी अलब तरीके से बनाई हूं सब जांज जाएंगे कि विंदी तो आधा कच्छा पका भी अच्छा लगता तो इसको हम पोगर करेंगे कि दो से तीन मिनट के लिए ताकि ये जल्दी से मतलब पक जैसी चाह मेल्ट हो जाएगी बंद किया इसलिए इसको बीच-बीच में हम उलिट प्लेट कर रहे थे तो इस बिल्कुल पक चुकी है आप लोग देख सकते हैं फ्राइब हो चुकी है निखाने के लिए त्यार हो चुकी है इसको रोटी या चावल दाल के साथ चावल और कोई सब्दी आप लोग भी ट्राइब कर सकते हैं अपने घर के जरूर बताईए कैसी लगी मेरी करते हैं गरम-गरम तो चलिए हम लोग तो रोटी के साथ खाएंगे आप लोग चावल के साथ भी खा सकते हो और आप लोग आई है और वीडियो का लाइक कमेंट शेर कीजिए ज्यादा से ज्यादा तब तक के लिए बाई बाई टाटा मिलती हूं कर लेक अच्छे से ब्लॉग के साथ टाटा